त्रेता युग में भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के अवतार राम और माता सीता राजा दशरथ के मृत्यु के बाद पिंडदान के लिए बिहार में स्थित बोधगया पहुंचे। उस समय कुछ ऐसी घटना घटित हुई जिसके कारण माता सीता ने चार लोगों को ऐसा श्राप दिया जिसका प्रभाव आज तक है। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अवश्य कर ले। तो चलिए दोस्तों, अब करते हैं ज्ञान की बात। आज हम आपको बताने वाले हैं कि कौन है वो चार लोग जो आज भी माता सीता का दिया हुआ श्राप भुगत रहे हैं। बोधगया में पहुंचने के बाद भगवान राम और लक्ष्मण दोनों भाई पिंडदान की सामग्री लेने गए, लेकिन दोनों भाइयों को आने में देरी होने के कारण पिंडदान करने का समय निकला जा रहा था। तब अचानक राजा दशरथ ने स्वयं दर्शन दिए और माता सीता से पिंडदान करने के लिए कहा। उन्होंने माता सीता से कहा उन्हें तेज भूख लगी है। तब माता सीता ने उन्हें कहा कि उन्हें उनके पुत्रों के आने तक प्रतीक्षा करनी होगी, जिससे वो तिनके उन्हें चावल और तिल की पिंड बनाकर पिंडदान कर सकेंगे। लेकिन राजा दशरथ ने प्रतीक्षा करने से मना कर दिया और माता सीता से फल को नदी के किनारे के रेत से पिंड बनाकर दान करने के लिए कहा। तब राम और लक्ष्मण के आने से पहले ही माता सीता ने पूरी विधि विधान के साथ पिंडदान कर दिया। उस समय जो वहाँ पांच लोग साक्षी थे, अर्थात माता सीता को पिंडदान करते हुए देख रहे थे, वो थे अक्षय वट अर्थात वट का वृक्ष, फल्गु नदी, एक गाय, एक तुलसी का पौधा और एक ब्राह्मण थे। जब राम और लक्ष्मण लौटकर आए और पिंडदान के विषय में पूछा, तब माता सीता ने समय का महत्व बताते हुए कहा कि उन्होंने पिंडदान कर दिया है। अपनी कही बात का सत्यापन करने के लिए माता सीता ने उन पांचों से राम को सत्य बताने के लिए कहा, लेकिन वट वृक्ष के अलावा सबने झूठ बोला। नदी, गाय, तुलसी और ब्राह्मण ने कहा कि माता सीता ने पिंडदान नहीं किया है। तब स्वयं राजा दशरथ की आत्मा ने भगवान राम और लक्ष्मण के सामने आकर यह स्वीकार किया कि माता सीता ने विधि विधान के साथ उन्हें पिंडदान किया है। तब माता सीता का सत्य सिद्ध हुआ। लेकिन ये बात यही नहीं रुका। माता सीता ने उन चारों को श्राप दिया। फल्गु नदी को श्राप दिया कि गया में नदी केवल पृथ्वी के नीचे ही बहेगी और ऊपर से हमेशा सूखी रहेगी। गाय को श्राप मिला कि गाय की हर घर में पूजा तो होगी, परंतु हमेशा ही उसे जूठा भोजन करना पड़ेगा। तुलसी को श्राप मिला कि गया में कोई भी तुलसी का पौधा नहीं होगा। ब्राह्मण को श्राप मिला कि गया के सभी ब्राह्मण कभी जीवन में संतुष्ट नहीं होंगे और सदैव दरिद्रता में जिएंगे। और अंत में माता सीता ने वट वृक्ष को वरदान दिया कि जो भी गया में पिंडदान करने के लिए आएगा वो वट वृक्ष को भी पिंडदान कर देगा। तो दोस्तों, इस प्रकार सीता माता का श्राप वहाँ उपस्थित चार साक्षी आज भी भुगत रहे हैं। माता सीता का दिया हुआ श्राप तो, तो दोस्तों आपको क्या लगता है, क्या माता सीता ने जो किया उन चार लोगों के साथ अच्छा किया? कमेंट बॉक्स में कमेंट करके अवश्य बताएं। और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपको ऐसा वीडियो हमेशा मिलता ही रहेगा। धन्यवाद।